गरीब मजदूर बेसहारा की आवाज है हम। जब जुल्म की आंधियां बढ़ने लगे तो डीबीएन आपके साथ है। नमस्कार, इस समय हम आ चुके हैं दरभंगा जिला के बेनीपुर प्रखंड में। बेनीपुर प्रखंड का ये है देवराम अमेठी पंचायत और हमारे बीच बेनीपुर देवराम अमेठी के पूर्व मुखिया सह मुखिया पति ग्यासुद्दीन मौजूद हैं। हम इनसे जानने का प्रयास करते हैं, लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि ये वही ग्यासुद्दीन है जो बीते दिनों कोरोना काल में लोगों के लिए जो बाढ़ पीड़ित की सहायता या बाढ़ पीड़ित के लाभ के लिए जिस प्रकार से यहाँ इस क्षेत्र में बाढ़ आया था, ये क्षेत्र बाढ़ ग्रसित क्षेत्र है और यहाँ के लोग बाढ़ से प्रभावित हुए थे। उससे पहले इन्होंने कोरोना काल में मास्क, सैनिटाइज़र के साथ साथ लोगों को और भी कई दिशा निर्देश दिए थे। हालांकि इनको कुछ दिनों का जेल भी हुआ था और बेनीपुर प्रखंड मुख्यालय के ऊपर इन्होंने धरना प्रदर्शन किया था, जिसमें इन्हें कुछ दिनों के लिए जेल हुआ था। जेल से जब ये निकले तो मैंने इनको दिखाया कि आखिर ये क्यों जेल गए। जेल जाने के पीछे की कहानी ये थी कि बाढ़ पीड़ित के लिए आवाज़ बुलंद कर रहे थे। शायद यही कारण था कि प्रशासन को ये बात गवारा नहीं हुआ। अब हाल के दिनों में इन्होंने एक लेटर जिला अधिकारी को दिया है। जिला अधिकारी को उस लेटर में कहा गया है कि ठंड का समय है, कोरोना काल है और ऐसे में जो शीतलहर चल रहा है उसमें अलाव की व्यवस्था की जाए, कंबल का वितरण किया जाए। हालांकि जिला प्रशासन के द्वारा लगातार इसको लेकर दिशा निर्देश सभी अंचला अधिकारी को जारी किया जा रहा है कि अलाव की व्यवस्था कराई जाए और जिसका रिपोर्ट भी बखूबी सभी अंचला अधिकारी जिला अधिकारी को भेजते हैं कि मैंने बेनीपुर या मैंने पूरे जो भी जिसका प्रखंड है, अंचल है, उसमें मैंने इस चौक चौराहे पे इतनी अलाव की व्यवस्था कराई, इतनी लकड़ियाँ दी। कंबल को लेकर के फ़िलहाल अभी तो इस पे चर्चा नहीं हुई है, लेकिन जिला अधिकारी के द्वारा बीते दो दिन पहले कंबल वितरण भी किया गया है। इन्होंने मांग किया है कि पंचायत के लोगों के लिए जो गरीब हैं, जो मजदूर हैं, जो बेसहारा हैं, जो बेसहाय हैं, उनके लिए कंबल वितरण किया जाए। इसके लिए जिला अधिकारी का जिला अधिकारी को ये आकर्षित करना चाहते हैं, जिला अधिकारी की तरफ रुख करना चाहते हैं। उस लेटर के माध्यम से कहा गया है कि ठंड में अलाव की व्यवस्था की जाए, लेकिन जिला अधिकारी के द्वारा लगातार कहा जा रहा है कि ठंड को लेकर अलाव की व्यवस्था कराई जा रही है। आखिर क्या कारण है जिला अधिकारी लगातार कहते हैं कि अलाव की व्यवस्था कराने के लिए अंचलाधिकारी को निर्देश देते हैं, अंचलाधिकारी लगातार अलाव की व्यवस्था करा रहे हैं, फिर आपको क्या परेशानी है? क्या लग रहा है आपको कि अलाव की व्यवस्था नहीं हो पा रही है?
देखिए, जितना जनसंख्या का घनत्व है, जो आबादी है गरीबों की, और माननीय जिलाधिकारी महोदय, मुख्यमंत्री जी, आपदा प्रबंधन मंत्री, अंचलाधिकारी, बीडीओ साहब और एसडीओ साहब को सभी को हमने लिख करके दिया है कि अभी कोरोना काल चल रहा है, उस पर से ये कड़ाके की ठंड और घनघोर शीतलहर, उसमें निसहाय गरीब बच्चे, महिलाओं और माल मवेशियों को जीना दूभर हो चुका है। और मुख्यमंत्री जी को आग्रह करते हैं कि उस सभी को जो है गरीब को कंबल का वितरण व्यवस्था किया जाए। सभी शहरी क्षेत्र और ग्रामीण क्षेत्र में सभी चौक चौराहों पर अलाव की व्यवस्था किया जाए। आपने अभी कहा कि व्यवस्था की जा रही है, तो कागज़ पर तो बहुत घोषणा होता है, ज़मीन पर कहाँ हो रहा है बताइए ना हमको। कहाँ कंबल वितरण किया जाए? गांव गांव में आइए, देख रहे हैं, देखिए गरीब लोग, देखिए कैमरा घुमाइए, देखिए सब गरीब सब जो है किस हाल में है, ठंडी में, कोरोना काल में और शीतलहर में मर रहे हैं।
तो आपको क्या लग रहा है कि जिला अधिकारी जो निर्देश दे रहे हैं, जो आदेश दे रहे हैं सभी अंचलाधिकारी को कि आप अलाव की व्यवस्था कराएं, तो क्या वो धरातल पे नहीं उतर रहा है?
वास्तव में ज़मीन पर कुछ नहीं है, मात्र अपने वरीय पदाधिकारी को गलत रिपोर्टिंग किया करके, मैं किन्हीं का नाम नहीं लूँगा, राउंड फिगर में कह रहे हैं कि ज़मीन पर हकीकत में कुछ है नहीं जो होना चाहिए। एक दो जगह करके और उसके बाद अपना रिपोर्टिंग हो जाता है। ज़मीन पर कुछ है नहीं ऐसा व्यवस्था कुछ, और वरीय पदाधिकारी को गलत सलत रिपोर्टिंग करके अपना जान का छुटकारा कर लिया जाता है, अपनी जिम्मेदार ज़िम्मेदारी से साइड हो जाते हैं लोग। लेकिन हकीकत में ऐसा होना चाहिए, एक एक गरीब को कंबल मिलना चाहिए, एक एक माल मवेशी को गर्म का व्यवस्था होना चाहिए, हर शहरी क्षेत्र और ग्रामीण क्षेत्र में चौक चौराहे पर अलाव की व्यवस्था होना चाहिए, ताकि इस कोरोना काल चल रहा है उस पर से जो है ये कड़ाके की ठंड और भयंकर शीतलहर में लोगों को कुछ राहत मिले। आपके माध्यम से माननीय मुख्यमंत्री जी, माननीय आपदा प्रबंधन मंत्री जी, डीएम साहब, एसडीओ, सीओ, बीडीओ साहब से आग्रह विनम्र निवेदन करेंगे कि सभी चौक चौराहों पर अलाव की व्यवस्था किया जाए और सभी गरीब को कंबल वितरण किया जाए अति शीघ्र, ताकि लोगों का कल्याण हो सके। अंचलाधिकारी को लेटर दिए हैं, प्रतिलिपि बीडीओ साहब, एसडीओ साहब, डीडीसी, डीएम साहब, आपदा प्रबंधन मंत्री और माननीय मुख्यमंत्री जी नीतीश कुमार जी को।
तो आपकी मांग क्या है कि लोगों के लिए कंबल और अलाव की व्यवस्था हो?
जी जी, अति शीघ्र। लोग जो है मुश्किल में जी रहे हैं, लोग जर्जर हो चुके हैं, टूट चुके हैं, पैसा का अभाव है लोगों को जो खरीद पाएंगे, नहीं खरीदने की स्थिति में नहीं है गरीब लोग।
हम्म। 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 हम्म।
तो सरकार सरकार का सरकार हुआ बाप, माए बाप हुआ, और गरीब हुआ बाल बच्चा उनका, तो गरीब के लिए सरकार को करना चाहिए।
हम्म। हम्म।
हम लोग मांग कर रहे हैं सरकार से।
कोरोना का समय है, कोरोना काल भी है, ऐसे में कहा जा रहा था कि ठंड में काफ़ी इससे परेशानी होगी।
जी, ठंड में जैसे ठंड बढ़ेगा, कोरोना का जो है स्थिति और भयावह होगा, तो सरकार अगर व्यवस्था कर देंगे तो लोग को कुछ राहत तो मिलेगा ना, जान बचेगा तब ना अग्रिम और व्यवस्था करेंगे सरकार।
हम्म हम्म
सारा विकास तो सरकार करिए रहे हैं, उसमें इस ठंडी के टाइम में करा के कि ठंड में कंबल और सभी चौक चौराहे पर अलाव की व्यवस्था करावे।
क्या संदेश देना चाहेंगे आप?
संदेश ये देना चाहेंगे कि जो गरीब हैं, ठंड जो वृद्ध निसहाय हैं, वो ठंड के प्रकोप से इस कोरोना काल में सोशल डिस्टेंशन का पालन करते हुए परहेज करें और ठंड में जो है कम निकलें और निकले तो गर्म कपड़े का उपयोग करके ही निकलें और एक दूसरे का हर निसहाय जो जिसको ऊपर वाले ने धन संपत्ति दिया है वो अपने आसपास जो गरीब हैं, निसहाय हैं, उनकी मदद करें। चाहे।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये थे हमारे बीच देवराम अमेठी पंचायत के पूर्व मुखिया सह मुखिया पति ग्यासुद्दीन। काफ़ी नाम कमाया है इन्होंने, क्योंकि कोरोना काल में जिस प्रकार से एक आंदोलन हुआ था, ऐसा लग रहा था कि बेनीपुर में ये आंदोलन उग्र प्रदर्शन की तरफ बढ़ रहा है। हालांकि उस प्रदर्शन के खिलाफ प्रशासन ने इनके ऊपर एफआईआर भी किया, इन्हें जेल भी जाना पड़ा और आज फिर से इन्होंने पब्लिक के लिए, जो अपनी जनता है, पंचायत के लोगों के लिए इन्होंने मांग की है कि जिला अधिकारी हो या फिर एसडीओ साहब हैं या फिर बीडीओ हो या सीओ हो, वो लोग अलाव की व्यवस्था कराएं और निसहाय लोगों के बीच कंबल का वितरण किया जाए, इसकी इन्होंने मांग की है। कैमरा पर्सन राजेश के साथ मैं एम राजा, DBN NEWS, darbhanga.